नवस्कार दुनगरी न्यूस के खासकार एक्रम चुनावी नगरी में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ साक्षिशन में बर फिर हाजिर हूँ एक और विदानसबा सीट के साथ जिसका चुनावी समिकर कॉंग्रेस बीजेपी नहीं बलकि तीसरी पार्टी ने दिगाड रता है कीव सर के वर्तमान विदायक आरलपी से नारेंड बैनिवाल है इस सीट पर बैनिवाल परिवार का वर्चसवत देखने को मिलता है इस सीट पर पिस्टे 40 सालों से बैनिवाल वर्सिस मिर्दा परिवार के सियासी जंग देखने को मिलती रही है यहां से कॉंग्रेस ने तेशपाल मिर्दा को उतारा है और बीजेपी ने रिवत राम दांगापूर टिकेट दिया है और वहीं पर आरलपी से हनुमान बैनिवाल सबकी गनित को बिगाड़ने के लिए आ रहे हैं और यहां कॉंग्रेस से टिकेट नहीं मिलने पर दुर्विसिंग चौहान निर्दली चुनाव लड़ रहे हैं और यहां कॉंग्रेस की टेंशन बढ़ा सकते हैं पिसी चुनाव में हनुमान बैनिवाल ने जीत दर्च कर सबको दरकिनार कर दिया था अब बात करें यहां के जातिकत समी करण की तो थीनसर सीट पर शुरू से ही जाट समुझाय का दबदबा देखने पुगरता रहा है इसके अलावा यहां पर दलित मद्दाताओं की भी अच्छी संक्या है ऐसे में दलित मद्दाता भी चुनाव में जीत हार में निनायक बूमिका रखते हैं इसके बाद में 2019 के चुनाव में बेनिवाल ने नागोर सीट से लोगसबा चुनाव लड़ा और जीत हासिरी के बेनिवाल के सांसत बने के बाद यह सीट खाली हो गbird उस समय बीजे पी ने और लपी को समर्थन दे दिया था इस चुनाओं में नारेंड बैनिवाल ने हरेंड मिर्दा को 4630 वोटों से हराया और नारेंड बैनिवाल की जीत देजपल मिर्दा अपने परिवार की परिपार्टी पर उतर के चुनाओ मैदान में आये हैं और उनके सामने मुख्य मुकाबला हरुमान बैनिवाल से हुगा हरुमान बैनिवाल ने अपने भाई का टिकेट काट कर खुद को चुनाओं में उता रहा है 2018 में आरेंड पी 9 लाग से जादा वोट और 3 सीटे लेकर भाजपा को चपत लगा चुकी है बैनिवाल ने आजा समाज पार्टी से गटबंदन कर दलित मद्दाताओं को भी आकरशित करने की कोशिश की बात करें कौंग्रेस कृतियाशी तेशपाल म्र्दा की तो वे पुचेरा रगर पालिका के अध्यक्ष है वे प्रभाव Šाली सियासी परिवार म्रदा परिवार से आते हैं और एलाखे में सक्रिय हैं बात करें बीजेपी तुतियाशी रेवत्रामडांगा की तो ये राजनितिक बैग्राउंड वाली फैमली से आते हैं ये एक महीने पहले बीजेपी में शामिल हुए हैं और ये 15 साल तक सरपंच रहे हैं और ये आरेलपी में विविन पदों पर रहे हैं और इनकी पत्नी भी बात करें आरलपी के हनुमान बैनिवाल की तो उन्होंने अपने राजनितिक जीवन के शुरुआत राजनिती से की बार्तिय जन्ता पार्टी की तरफ से वो 2008 में खींसर से विधारेक बने थे लेकिन वतुंद्रा राजों से मतवेदो के चलते बैनिवाल ने भारतिय जन्ता पार्टी से स्तिफा दे दिया था फिर 2013 में निर्दलिय से विधायक बने उसके बाद साल 2018 में उन्होंने राज्ट्री लोगत्रिक पार्टी के नाम से अपनी अलग पार्टी बना ली राज्ट्री सेयोजक है हनुआन बैनिवाल विरास्थान की खींसर विधानसवा शेत्र के पूर्व विधायक है हनुआन बैनिवाल नागोर लोगसभा से सांसत भी है इससे पहले वो नागोर की खींसर विधानसवा से तीन बार विधायक रहे हैं हनुआन बैनिवाल को अपने बेहत करीब रहे रेवत राम डांगा से चनोती मिल रही है वीजेपी से उत्रे किनार कर पाते हैं या वापस आरल पी अपना वर्चस कायम रख पाती है अगली बार फिर मिरते हैं आप से एक और विधानसवा सीट के समी करण पर तक के लिए नमस्का